यह कहानी है एक युवा लड़के राहुल की जो एक छोटे से गाव में रहता था। राहुल एक आम छात्र था और उसके परिवार के पास संधर्शों और अपार्थित्ताओं के कारण आर्थिक समस्याए थी। राहुल की मातापिता को उसकी शिक्षा का खर्च उठाने में कठिनाईया आ रही थी, लेकिन वे उसे अच्छी शिक्षा प्रदान करना चाहते थे। राहुल ने हमेशा से ही अपने लक्षे को प्राप्त करने का संकल्प लिया था, उसका सपना था एक सफल व्यापारी बनने का, जिससे उसे अपने परिवार की मदद कर सके और आर्थिक समस्याओं से मुक्थ हो सके। राहुल जानता था कि उसे संधर्ष करना पड़ेगा लेकिन उसकी मनोजशा और ग्रिड संकल्प ने उसे अग्रसर बनाया। राहुल ने मेहंत की और रात दिन काम किया। उसकी पढ़ाई और काम करने की इच्छा ने उसे प्रक्ति कराई। लेकिन जीवन में कोई भी यातायात समस्या उसके सामर्थ्य को ध्वस्त नहीं कर सकती थी। उसे कई बार विपरीत परिस्थितियों का सामना करना पड़ा जहां उसकी सामर्थ और संधर्ष बाधाओं के रूप में आई। लेकिन राहुल का दृढ निर्णय उसे हर मुश्किली का सामना करने के लिए ततपर बनाये रखता था। जीवन के इस यात्रा में राहुल ने अपनी क्षमता और मेहंत के बलपर। वह निरंतर अपने लक्षे की ओर अग्रसर रहा। कठिनाईयों को अफसर में बदलने का एक चुनाव बनाया और हमेशा संधर्ष करने की प्रेणा दी। राहुल के संधर्षों और उतक्रिष्टता की कहानी बहुत लोगों को प्रेरित करती थी। उसकी मेहंत संधर्ष और द्रिड संकल्प ने उसे सफलता की। उंचायों तक पहुँचाया। राहुल ने अपनी कठिनाईयों को आवाजाही की और उसकी मेहंत और समर्पण ने उसे उसके लक्षे की ओर ले जाया। आज राहुल एक सफल व्यापारी बन चुका है और उसका परिवार आर्थिक सुख और सम्रिध्धी में जी रहा है। कि कोई भी चुनोती, कोई भी कठिनाई हमें रोकने वाली नहीं हो सकती है जब हमारी द्रिड आशा, अटल संकल्प और निरंतर मेहंत संद्रहित होती है। जीवन के हर पड़ाव पर हमें संधर्ष करते रहना चाहिए और खुद को सबल बनाने के लिए प्रेरित होना चाहिए। राहुल की कहानी से हमें यह सिख मिलती है कि जीवन के रास्ते पर बहुत सारी बाधाएं और विप्रीत परिस्थितिया हो सकती हैं, लेकिन हमें उनका सामना करना और अपने लक्षे की ओर बढ़ते रहना चाहिए। हमेशा अपनी क्षमता पर विश्वास रखें, संधर्शों का सामना करें और अपार्थित्ताओं को अफसर में, बदलने का प्रयास करें, जब हम खुद को साबित करने के लिए तक पर रहेंगे, तब हम सफलता की उचाईयों तक पहुँचेंगे। इस कहानी के माध्यम से हमें यह सिखाया जाता है कि अपार्थित्ताओं और बाधाओं का सामना करना हमें मजबूत बनाता है और हमें आगे बढ़ने की प्रेणा देता है। जीवन में सफलता की राह में हमेशा संधर्ष रहता है और यही हमारे कारियों की मान्यता और सफलता की जड़ होती है। हमें हमेशा यह याद रखना चाहिए कि हमक भी तूटते नहीं हैं, बलकि तोड़े जाते हैं। विपत्तिया हमें निखारती हैं और जब हम उनसे संधर्ष करते हैं तो हम अपनी। सामर्थ्य को बढ़ाते हैं, जीवन में कोई भी चुनौती हमें रोकने नहीं सकती है, जब हम अपनी सामर्थ्य पर विश्वास रखते हैं और अपार्थित्ताओं को अफसर में बदलने के लिए ततपर रहते हैं.